नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Kiran Online Study में एक बार फिर से। और कला और संस्कृति के जो टॉपिक था हमारा मेले और त्यौहार चल रहा था, तो उसके एक और भाग को लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूँ। और आज हम कुछ और इम्पोर्टेंट मेले और त्योहारों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो हम जो पिछले वीडियो में आपको कृष्ण छठ तक, चैत्र महीने के कृष्णा छठ तक बता चुके थे, दुल्हंडी और चैत कृष्णा छठ तक, तो उससे आगे का आज अध्ययन करेंगे। इससे पहले मैंने आपसे कुछ प्रश्न किए थे, तो आज उन प्रश्नों के बारे में देख लेते हैं कि क्या हैं इनके उत्तर। तो पहले हम उनके उत्तर देखेंगे और इसके बाद दोस्तों मैंने आपसे तीन प्रश्न जो पूछे थे, पहला था आपका जमीन का जेवर किस दुर्ग को कहा गया है, तो इसका आंसर था आपका जूनागढ़ दुर्ग। Thank you जिसने भी कमेंट किया उसके लिए। दूसरा, राजस्थान की झांसी की रानी किसे कहा जाता है, तो राजस्थान की झांसी की रानी आपकी देविका कुमावत, जो कि सुमेरपुर पाली की है निवासी, उन्हें आपकी राजस्थान की झांसी की रानी कहा जाता है। राजस्थान का प्रथम हेरिटेज होटल कौन सा है, तो इसका जो आपको उत्तर था वो था अजीत भवन पैलेस। और अजीत भवन पैलेस कहाँ है आपका? जोधपुर में है, आप सभी को पता ही है, ठीक है। आज भी आपके लिए तीन जो है वो महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो के अंत में मैं रखूंगा और आपको जो है वो उनके उत्तर आपको कमेंट करके बताने हैं, जिससे मैं आपके ज्ञान को परखूंगा। और आपको वीडियो कैसा लग रहा है वो भी आप कमेंट करके बताइए। आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं वो मुझे बताइए, ताकि मैं उस टॉपिक पर आपके लिए वीडियो का निर्माण करूंगा। तो अब हम आगे शुरू करते हैं हमारे टॉपिक को। तो शीतला अष्टमी की बात करेंगे। चैत्र कृष्णा अष्टमी को आती है आपके, ठीक है, छठ तक के त्यौहार पड़ चुके थे, कृष्णा अष्टमी को आएगी आपके। चाकसू जयपुर में शीतला माता मंदिर पर मेला लगता है, ठीक है, चाकसू जयपुर में शीतला माता का जो मंदिर है वहाँ पर मेला लगता है और इसे बैलगाड़ी के मेले के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद में आपके ऋषभदेव देव जो है, केसरिया जी, काला जी, आदिनाथ जी, धुनेवा के धनी, ठीक है, ये जितने भी नाम हैं वो आपके केसरिया जी, ऋषभदेव उदयपुर में आपके मेला लगता है, ठीक है, तो उसके लिए कहा गया है। इसके बाद आपके मारवाड़ जोधपुर में घुड़ला पर्व जो है वो आपके शीतला अष्टमी के दिन ही मनाया जाता है एवं घुड़ला नृत्य भी किया जाता है, तो इसलिए भी ये ज़रूरी है। इसके बाद में चैत्र कृष्णा अमावस्या, ठीक है, अष्टमी के बाद सीधे हम पहुंचे अमावस्या पर। गोटिया अम्बा मेला कहाँ पे? बांसवाड़ा में, और इसे आदिवासियों का मेला भी कहा जाता है, ठीक है। आदिवासियों का कुंभ आपके बेणेश्वर को कहा जाता है, जबकि आदिवासियों का मेला गोटिया अम्बा मेला को कहा जाता है। इसके बाद आपके कोलूमंड जोधपुर में पाबूजी का जो है वो मेला लगता है, ठीक है। कोलूमंड जोधपुर में आपके पाबूजी का मेला लगता है। इसके बाद विक्रमादित्य का मेला आपके उदयपुर में नव वर्ष की पूर्व संध्या पर जो है वो लगता है, क्योंकि ये क्षेत्र अमावस्या है, ठीक है। अब अमावस्या के बाद आपकी आ जाएगी एकम, और ये जो एकम आपकी आती है शुक्ला एकम, उस दिन हिंदुओं का नया वर्ष माना जाता है। हिंदू धर्म के अनुसार नया वर्ष जो है वो इसी दिन माना जाता है। सिंधियों द्वारा चेटीचंड झूलेलाल जयंती मनाई जाती है। इस दिन आपके जो सिंधी जो है वो चेटीचंड या झूलेलाल जयंती मनाते हैं। हम सिंधियों के त्योहारों के बारे में भी देखेंगे। एक त्यौहार तो आपका ये हो गया, ठीक है। सोनाणा खेतला जी का मेला देसूरी पाली में बढ़ता है, ठीक है। सोनाणा खेतला जी का मेला। अरुंधति व्रत विवाहित महिला द्वारा जन्म जन्मांतर के वैधव्य दोष से बचने के लिए, जो वैधव्य दोष होता है आपका, उससे बचने के लिए ये व्रत विवाहित महिलाओं द्वारा किया जाता है। सिंजारा चैत्र शुक्ला द्वितीया को ये आपके जो है एकम के बाद मनाया जाता है। सास द्वारा जो है बहू को सुहाग की वस्तुएं भेंट की जाती है। सुहागिने खुश हमेशा किच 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 करती रहती है, आज तो कुछ काम की चीज देगी, सुहाग की वस्तुएं दी जाती हैं। गणगौर जो है वो चैत्र शुक्ला तृतीया को, ठीक है, एकम भी दूज और ये तृतीया जो है तब आपके आ जाएगा गणगौर। शिव पार्वती की पूजा की जाती है। जयपुर में गणगौर की सवारी निकाली जाती है। और क्यों इंपॉर्टेंट है देख लेते हैं। बिना ईसर की गणगौर, ठीक है, जैसलमेर की प्रसिद्ध है। ईसर यानी बिना शिव, शिव नहीं है, शिव और शिव कौन है? पार्वती है आपकी। तो बिना ईसर की गणगौर आपके कहाँ निकाली जाती है? जैसलमेर में आपके कौन सी गणगौर निकाली जाती है? बिना ईसर की, जिसे चैत्र शुक्ला चतुर्थी को विसर्जित किया जाता है, ठीक है। हर जगह तो आपके तृतीया को ही विसर्जित कर देते हैं, यहाँ चतुर्थी को विसर्जित किया जाता है। गणगौर पूजन दुल्हंडी से प्रारंभ होता है। आपका जो गणगौर का जो पूजन होता है वो दुल्हंडी से प्रारंभ, और ये आपके 18 दिनों तक चलता है, ठीक है। दुल्हंडी से लगा करके और पूरा की पूरा जो आपका पूर्णिमा को के बाद में फिर एकम के दिन दुल्हंडी मनाई जाती है आपके, तो इसके बाद में सीधा आपके चैत्र शुक्ला पूरा चैत्र का पूरा कृष्ण पक्ष और इसके बाद में ये 3 दिन, तो टोटल 18 दिन जो है वो आपकी ये पूजा चलती है। तो इसलिए भी ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट मानी जाती है।
इसके बाद बात करते हैं अशोकाष्टमी। आपके कब आती है अशोकाष्टमी? चैत्र शुक्लाष्टमी को अशोक वृक्ष की पूजा की जाती है, तो अशोकाष्टमी होगी। इसके बाद बात करेंगे रामनवमी की। चैत्र शुक्ला नवमी को स्यो लद स्यो श्यालोदड़ा शिखर में झुंझार जी का मेला लगता है, ठीक है। तो रामनवमी के दिन श्यालोदड़ा शिखर में झुंझार जी का मेला लगता है चैत्र शुक्ला नवमी को, और उस दिन रामनवमी मनाई जाती है। इसके बाद आता है महावीर जयंती। चैत्र शुक्ला तेरस को महावीर जी करौली में आपके मेला लगता है और महावीर जयंती मनाई जाती है, ठीक है। ये आपके जैनियों के त्यौहार हैं और जैनियों के अपन थोड़े बहुत अलग से त्यौहार भी देखेंगे। इसके बाद आता है हनुमान जयंती। चैत्र पूर्णिमा को मेहंदीपुर बालाजी दौसा मंदिर पर मेला, ठीक है। मेहंदीपुर जो बालाजी मंदिर है आपका दौसा में, वहाँ पर मेला लगता है। दूसरे आपके बीजासनी माता लालसोट दौसा में, जो बीजासनी माता का मंदिर है लालसोट दौसा में, वहाँ पर भी आपके मेला इसी दिन लगता है। तो जो आपके बात करा था मैं मेहंदीपुर बालाजी और बीजासनी माता लालसोट दौसा मंदिर पर मेला। सालासर बालाजी, सालासर जो बालाजी हैं, ठीक है, देखो बालाजी से मेहंदीपुर बालाजी, बीजासनी और सालासर, ठीक है, सब बालाजी हैं। चूरू मंदिर पर मेला। और जो आपका मेहंदीपुर बालाजी का मेला है वो वहाँ पर चट्टानों की प्रतिमा है जो मंदिर है आपका, जबकि सालासर बालाजी मंदिर पर दाढ़ी मूछ वाले हनुमान हैं, ठीक है, जो हनुमान है उनके दाढ़ी और मूछें दे रखी हैं, तो चूरू में है। तो इस हिसाब से देखा जाए गणेश जैसे गणेश जैसे ही हनुमान के ये तीन प्रमुख मंदिर हैं, वैसे आपके गणेश की अगर बात करें तो आपके बाजना गणेश, ठीक है, बाजना गणेश आपके कहाँ है? सिरोही में है, ठीक है। इसके बाद में बात करें नृत्य गणेश, नृत्य गणेश आपके कहाँ हैं? नृत्य गणेश आपके हो जाएंगे सरिस्का अलवर में, सरिस्का अलवर में। और एक होते हैं आपके खड़े गणेश, खड़े गणेश की प्रतिमा कहाँ है? तो वो आपकी हो जाएगी कोटा में, ठीक है। तो ये भी आने वाले एग्जाम के लिए आपके इम्पोर्टेंट हो सकता है। इसके बाद वैशाख कृष्णा तृतीया, दिंगा गवर बेतमार मेला, ठीक है, दिंगा गवर बेतमार मेला जो है आपके जोधपुर में आयोजित किया जाता है।
Aakhatij, अक्षय तृतीया, वैशाख शुक्ला तृतीया, अबूझ सावा इसे माना गया है। राज्य में सर्वाधिक बाल विवाह जो है वो आपके Aakhatij के दिन संपन्न होते हैं। और राजस्थान का किसान सात प्रकार के अन्न की पूजा करता है Aakhatij के दिन। बीकानेर की स्थापना तिथि भी आपके Aakhatij ही है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। शुभ दिन माना गया है इस दिन, ठीक है। बिना मुहूर्त देखे कोई भी कार्य करने का प्रचलन Aakhatij के दिन माना जाता है। तो ये आपका Aakhatij जो है वो भी एक प्रमुख त्यौहार है। इसके बाद वैशाख शुक्ला एकादशी, अलवर की राजगढ़ तहसील के बलदेवगढ़, जो बलदेवगढ़ है आपका, वहाँ गांव में बरवा डोंगरी पहाड़ी पर स्थित नारायण माता मंदिर जो है वहाँ पर मेला लगता है आपकी। तो वैशाख शुक्ला एकादशी के दिन आपके जो अलवर में जो राजगढ़ तहसील है वहाँ पर मेला लगता है। इसके बाद बुद्ध पूर्णिमा या पीपल पूर्णिमा वैशाख पूर्णिमा को आती है, ठीक है। महात्मा बुद्ध का जन्म, ज्ञान की प्राप्ति और निर्वाण, ठीक है। जन्म भी उसी दिन महात्मा बुद्ध का हुआ था, उनको ज्ञान भी इसी दिन मिला, निर्वाण यानी उनकी मृत्यु भी जो है वो इसी दिन हुई थी, तो इसलिए इस तिथि का महत्व है। गौतमेश्वर महादेव मेला जो है अरनोद में आपके गौतमेश्वर का मेला भरता है और गौतमेश्वर अरनोद कहाँ है? प्रतापगढ़ में आपका। माता कुंडलानी मेला राशमी चित्तौड़गढ़ में भरता है। बाणगंगा मेला आपके बेराट जयपुर में भरता है। देवयानी झील जयपुर पर भी मेला इस भरता है और देवयानी झील को आपके तीर्थों की नानी कहा जाता है, ठीक है। अगर प्रश्न आ जाता है तीर्थों की नारी नानी किसे कहा जाता है, तो देवयानी झील, और वो कहाँ है? जयपुर में। पोखरण जैसलमेर में परमाणु जो परीक्षण हुआ था वो इसी तिथि को किया गया था, बुद्ध पूर्णिमा पूर्णिमा के दिन संपन्न हुआ था, इसलिए इसे स्माइलिंग बुद्धा नाम दिया गया था, ठीक है। इस परीक्षण को क्या नाम दिया गया था? स्माइलिंग बुद्धा। और ये परीक्षण आपके 3 बार में 6 परीक्षण किए गए थे, ठीक है। हालांकि ये प्रश्न आएगा नहीं आपके, लेकिन अगर ये आ सकता है स्माइलिंग बुद्धा वाला आ सकता है, क्योंकि राजस्थान से संबंधित है तो पूछा जा सकता है। इसके बाद बड़ अमावस, ज्येष्ठ अमावस के दिन आता है। बरगद के वृक्ष की पूजा की जाती है। सीताबड़ी तेजाजी मेला बारह सहरिया में जनजाति का कुंभ और हाड़ौती अंचल का सबसे बड़ा मेला माना जाता है, तो वो आपके सीताबड़ी का जो मेला है बारह में भरता है, ठीक है। इसके बाद आता है आपके निर्जला एकादशी। तो ज्येष्ठ शुक्ला एकादशी को आपके निर्जला एकादशी व्रत किया जाता है।
देवशयनी एकादशी, मैंने पहले बताया था आपको एकादशी जो देवशयनी, देव उठनी, देवशयनी एकादशी आपके आषाढ़ शुक्ला एकादशी को आती है। गुरु पूर्णिमा या व्यास पूर्णिमा, आषाढ़ पूर्णिमा जो है उसे गुरु को दक्षिणा देने का बहुत महत्व है, इसलिए उसे गुरु पूर्णिमा भी कहा जाता है। इसके बाद आपके आती है नाग पंचमी। श्रावण कृष्णा पंचमी जो है वो आपके सांपों की पूजा की जाती है और नाग पंचमी जो आपके श्रावण कृष्णा पंचमी को आती है। तो इस प्रकार से हमने लगभग आपके श्रावण कृष्णा श्रावण तक के त्यौहार जो हैं वो आपके देख लिए हैं और श्रावण से ही हमने शुरू किया था। तो हिंदुओं के तो लगभग लगभग त्यौहार हमने देख लिए हैं, और भी इम्पोर्टेंट त्यौहार हैं आपके हिंदुओं के, तो उनको देख लेंगे, ठीक है। आगे एक और मैं वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपके मुस्लिमों के त्यौहार, हिंदुओं के त्यौहार और जो जैन धर्म है, सिख धर्म है, उनके त्यौहार भी कभी-कभी पूछ लेता है, तो वो भी हम देखेंगे। तो उनके बारे में अगला वीडियो जो है वो मैं डालूंगा, तो उसमें हम देखेंगे उसके बारे में। तो अब बारी है आपके वो तीन प्रश्न जिनके उत्तर मुझे कमेंट करके आपको बताने हैं। जो प्रश्न है वो इस प्रकार हैं दोस्तों। पहला प्रश्न आपका, माई एड़ा पुत जन पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, आपको वो एक पुस्तक है माई एड़ा पुत जन, उस पुस्तक के लेखक का नाम आपको बताना है। दूसरा है, नानी शिरडी पहाड़ी पर कौन सा दुर्ग है? ठीक है, दुर्ग का नाम बताओगे तो कौन से जिले में है नानी शिरडी पहाड़ी वो भी पता चल जाएगा। तीसरा प्रश्न आपका, प्रथम मीरा पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? ठीक है, जो मीरा पुरस्कार हमारे राजस्थान में मिलता है तो प्रथम जो मीरा पुरस्कार है वो किसे मिला था? ठीक है, सारे के सारे उत्तर आपको जो हमारा अगला वीडियो होगा, ठीक है, उस अगले वीडियो में मैं आपके लिए इन तीनों प्रश्नों के उत्तर आपको बताऊंगा और आपके कमेंट का इंतज़ार करूंगा कि आप हम मुझे इस प्रश्नों के उत्तर कमेंट के माध्यम से बताएं। ठीक है, तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, आपकी तैयारी परखी जाएगी इसके माध्यम से। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you very much.